हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। अब हम आगे की कहानी पढ़ेंगे। जैसा कि हमने पिछली कहानी में पढ़ा था कि नागराजन के एल्बम को देखने लड़के लड़के तो लड़के, लड़कियाँ भी काफ़ी उत्सुक थी। अब हम आगे की कहानी पढ़ेंगे। अब राजप्पा के एल्बम को कोई पूछने वाला नहीं था। वाकई उसकी शान अब घट गई थी। राजप्पा के एल्बम की लड़कों में काफ़ी तारीफ रही थी। मधुमक्खी की तरह उसने एक एक करके टिकट जमा किए थे। उसे तो बस एक ही धुन सवार थी। सुबह आठ बजे वह घर से निकल पड़ता। टिकट जमा करने वाले सारे लड़कों के चक्कर लगाता। दो ऑस्ट्रेलिया के टिकटों के बदले एक फिनलैंड का टिकट लेता। दो पाकिस्तान के बदले एक रूस का। बस शाम जैसे ही घर लौटता, बस्ता कोने में पटक कर अम्मा से चबेना लेकर निकर के जेब में भर लेता। चबेना यानी चना या नमकीन, जिसे हम खाते हैं चाय के साथ, और खड़े खड़े होकर कॉफ़ी पीकर निकल जाता। तो अब हम इस पैराग्राफ में देखेंगे कि अब राजप्पा के एल्बम को कोई नहीं पूछता था, उसका महत्व कम हो गया था। शान घट जाना यानी महत्व कम हो जाना। अब राजप्पा के राजप्पा के एल्बम की लड़कों में काफ़ी तारीफ रही थी। यानी जब नागराजन का एल्बम नहीं था तब राजप्पा के एल्बम की काफ़ी तारीफ लड़के लोग किया करते थे, क्योंकि जिस प्रकार से मधुमक्खी शहद जमा करके अपना छत्ता बनाती है, उसी तरीके से राजप्पा भी अलग-अलग देशों के टिकटों को जमा करके अपने एल्बम को बनाता था और काफ़ी अच्छे से सजाता था। और उसे टिकट कलेक्शन का यानी अलग-अलग देशों के टिकट कलेक्शन का इतना शौक़ था कि बस वह जैसे ही घर लौटता, बस्ता कोने में पटक कर यानी फेंक कर अम्मा से, अम्मा यानी अपनी माँ से चबेना लेकर, चना लेकर या नमकीन लेकर निकर की जेब में यानी अपने पैंट की जेब में भर लेता था और उसे चबाते रहता था और खड़े खड़े कॉफ़ी पीकर टिकट के कलेक्शन के लिए निकल जाता था। जैसा कि आप सब देख रहे हैं कि किस तरीके से उसने अपने हाथ में एल्बम पकड़ा है और वो पैंट पहना है, शर्ट पहना है, इसे हम पैंट कहेंगे, और इसकी जेब में ही वह अपना चबेना भर लेता था। अब हम आगे की कहानी देखेंगे। सरपंच के लड़के ने राजप्पा के एल्बम को पच्चीस रुपए में खरीदना चाहा, पर राजप्पा नहीं माना। सरपंच का एक लड़का था, वो राजप्पा के एल्बम को पच्चीस रुपए में खरीदना चाहता था, लेकिन राजप्पा ने नहीं माना। अब हम आगे की कहानी को पढ़ेंगे। हालांकि बच्चों ये पार्ट बहुत बड़ा है तो हम कुछ-कुछ पार्ट्स इसके स्किप करेंगे और जो इम्पोर्टेंट कहानी है उसे हम पढ़ेंगे। तो अब हम आगे देखेंगे।
पर राजप्पा ने नागराजन के एल्बम को देखने की इच्छा कभी प्रकट नहीं की, लेकिन जब दूसरे लड़के उसे देख रहे होते तो वह नीची आंखों से देख लेता। सचमुच नागराजन का एल्बम बेहद प्यारा था। अब वैसे तो जो नागराजन के एल्बम की तारीफ़ होती थी तो राजप्पा को अच्छा नहीं लगता था और वो ऊपरी मन से कहता था कि मुझे नागराजन का एल्बम नहीं देखना है। लेकिन जब बाकी दूसरे लड़के लड़कियां उसका एल्बम देखते थे तो नीची आंखों से यानी नज़रों को वो धीरे से नीचे कर कर उसके एल्बम को देखता था और सचमुच नागराजन का एल्बम उसे बहुत अच्छा लगा था। एल्बम के पहले पृष्ठ पर मोती जैसे अक्षरों में उसके मामा ने लिख भेजा था, क्योंकि एल्बम जो है नागराजन के मामा ने भेजा था सिंगापुर से। उसके एल्बम में लिखा था ए एम नागराजन। नागराजन ये कौन है? राजप्पा का दोस्त। तो उन्होंने एल्बम के सामने ही ऊपर के पेज पे ही नागराजन का नाम लिखा था। इस एल्बम को चुराने वाला बेशरम है, ऊपर लिखे नाम को कभी देखा है? यह एल्बम मेरा है, जब तक घास हरी है, कमल लाल, सूरज जब तक पूर्व से उगे और पश्चिम में छिपे, उस अनंत काल तक के लिए यह एल्बम मेरा है, रहेगा। तो इस प्रकार से एल्बम के पहले ही पृष्ठ यानी पहले ही पेज में ये बातें लिखी थी कि जब तक घास हरी है, कमल का फूल लाल होता है, सूरज जब तक पूर्व दिशा से उगता है और पश्चिम में अस्त होता है, उस अनंत काल तक यानी चिर समय तक, लंबे समय तक यह एल्बम नागराजन का है और उसी का रहेगा।